तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग Urdu Grammar के अगले टॉपिक को पढ़ने वाले हैं। हालांकि इसके पहले वाले वीडियो में मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि वाहिद और जमा किसे कहते हैं, और अगर आप लोग उसका पहला वाला वीडियो नहीं देखें तो ज़रूर देख लीजिएगा। अब उसका ये नेक्स्ट पार्ट है जिसमें हम लोग समझेंगे हर्फ, लफ्ज़ और जुमला वगैरह ढेर सारी चीज़ों को आज के इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं। बहुत सारा टॉपिक आज के इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले स्टार्टिंग में ही एक थोड़ा बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात मैं आप लोग को बता देना चाहती हूँ कि अगर आप लोग Urdu Grammar डीपली पढ़ना चाहते हैं एकदम स्टार्टिंग से, अगर आप किसी एंट्रेंस और कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और Urdu Grammar एकदम डीपली उर्दू में मास्टरमाइंड होना चाहते हैं, तो हमारा एक और चैनल है ज्ञापन एंट्रेंस एकेडमी, जो कि इसी चैनल वाले इसी चैनल के चैनल वाले सेक्शन में मिल जाएगा, या फिर अगर आप लोग सर्च करेंगे ज्ञापन एंट्रेंस एकेडमी तो भी आप लोग को दिख जाएगा। तो वहाँ पर एकदम ज़ीरो लेवल से Urdu Grammar में पढ़ाना स्टार्ट की हूँ। और अगर आप लोग चाहते हैं कि Urdu Grammar एकदम बेसिक से आप लोग पढ़ें, एकदम स्टार्टिंग से उर्दू में मास्टरमाइंड होना चाहते हैं, तो उस चैनल से ज़रूर जुड़ें, जि, जिसका नाम क्या है, ज्ञापन एंट्रेंस एकेडमी, ठीक है। तो उस चैनल से ज़रूर जुड़े, सब्सक्राइब कर लें ताकि हर रोज़ आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये जो Urdu Grammar है ये स्पेशली टेंथ और ट्वेल्थ क्लास के लिए है, मतलब टेंथ और ट्वेल्थ क्लास के सिलेबस को ध्यान में रखते हुए सारा टॉपिक मैं आप लोग को कवर करा रही हूँ, जो कि टेंथ और ट्वेल्थ क्लास के लिए इंपॉर्टेंट होता है, जो टॉपिक वही कवर कराया जा रहा है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। वीडियो को शेयर कर दीजिए फटाफट पहले ही, और लाइक कर दे। चैनल पर अगर आप लोग नए हुए आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्टिंग से हम लोग समझते हैं, मतलब जो इंपॉर्टेंट होता है टेंथ और ट्वेल्थ में, उसी के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं आप लोग को Urdu Grammar के सारे टॉपिक को कवर करा रही हूँ। तो देखिए, आप लोग जब स्टार्टिंग में हिंदी लैंग्वेज को सीख रहे थे, मतलब आप बच्चे थे तो आपको हिंदी पढ़ाया जा रहा था, आपके मम्मी पापा या फिर जो भी आपके टीचर होंगे क्या पढ़ाते होंगे, क ख ग पढ़ाते होंगे ना, पढ़ो क ख ग घ, इस तरह पूरा ज्ञ तक आप लोग पढ़ते होंगे। तो इस क को क्या कहते हैं, ख को क्या कहते हैं, आप लोग जानते हैं। इस क को कहते हैं हम लोग अक्षर, है ना, या फिर वर्ण भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है, वर्ण, ठीक है। क क्या है, एक अक्षर है या फिर वर्ण है। ख भी क्या है, एक अक्षर है। ग भी क्या है, अक्षर है। घ भी क्या है, एक अक्षर है। मतलब क से लेकर ज्ञ तक जितने भी अक्षर है उन सभी को अगर एक क्रम में सजा दिया जाए, क ख ग घ ङ, मतलब क से लेकर ज्ञ तक के सभी अक्षरों को अगर एक क्रम में माला में सजा दिया जाए तो उसी को कहते हैं हम लोग वर्णमाला। क्या कहते हैं, वर्णमाला। क से ज्ञ तक के सभी अक्षरों को, सभी वर्ण को अगर माला में सजा दिया जाए, माला की तरह सजा दिया जाए, तो उसी को क्या कहते हैं हम लोग, वर्णमाला। यानी कि क से लेकर ज्ञ तक के सभी अक्षरों को क्या कहते हैं, वर्णमाला, ठीक। अब आगे बढ़िए, उसी तरह आप लोग इंग्लिश में पढ़े होंगे ए बी सी डी पढ़ो, आपके टीचर पढ़ाते होंगे या फिर आपके मम्मी पापा पढ़ाते होंगे कि ए बी सी डी। आप लोग सोच रहे होंगे इतना स्टार्टिंग से क्यों पढ़ा रही है, इसलिए क्योंकि हर एक एक पॉइंट मैं आप लोग को ऐसे मतलब ऐसे समझकर मैं चल रही हूँ ना कि आप लोग Urdu Grammar में कुछ भी नहीं जानते हैं, हर एक एक पॉइंट आप लोग को कवर करा रही हूँ, ठीक है। तो ए बी सी डी आप लोग पढ़ते होंगे, ए बी सी डी, तो ये सब क्या है, ये सब है। ए क्या है? एक लेटर है, यानी कि ये सब क्या है? लेटर है। ए एक लेटर है, बी एक लेटर है, सी एक लेटर है, डी एक लेटर है। और इसी तरह ए से लेकर जेड जेड तक के सभी लेटर को अगर एक क्रम में एक माला की तरह सजा दिया जाए तो इसको कहते हैं अल्फ़ाबेट। क्या कहते हैं? अल्फ़ाबेट कहते हैं। हिंदी में कहते हैं वर्णमाला, इंग्लिश में कहते हैं अल्फ़ाबेट। लेकिन अब बात आती है उर्दू की। उर्दू में भी तो अल्फ़ाबेट होता है ना, तो उर्दू में अल्फ़ाबेट को क्या कहते हैं? अलिफ बे जो होता है, अलिफ बे पे आप लोग पढ़ते हैं ना, अलिफ बे पे, ठीक है। तो ये सब क्या है? अलिफ से लेकर बड़ी ये तक जितने भी हर्फ है, क्या कहते हैं? अलिफ से लेकर अलिफ बे पे, ये सब क्या है? हर्फ है, याद रखिएगा हर्फ। इंग्लिश में होता है लेटर, ए एक लेटर है, बी एक लेटर है। हिंदी में होता है अक्षर या फिर वर्ण, और उर्दू में क्या होता है? उर्दू में होता है हर्फ, यानी कि अलिफ एक हर्फ है, बे एक हर्फ है, पे एक हर्फ है, ठीक है। और इसी तरह उर्दू में जितने भी हर्फ है, अलिफ से लेकर बड़ी ये तक के हर्फ को अगर एक क्रम में सजा दिया जाए, इसी तरह एक माला में सजा दिया जाए, तो उसको क्या कहेंगे बताइए तो ज़रा। हिंदी में तो वर्णमाला कहते हैं, इंग्लिश में कहते हैं अल्फ़ाबेट, लेकिन उर्दू में क्या कहते हैं? उर्दू में कहते हैं हम लोग huroof e tahajji. याद रखना है, क्या कहते हैं? huroof e tahajji, ठीक। तो ये अलिफ एक हर्फ है, बे एक हर्फ है, पे एक हर्फ है, और इसी तरह जितने भी हर्फ है अलिफ से लेकर बड़ी ए तक, उसको अगर एक क्रम में सजा दिया जाए उसको क्या कहते हैं? huroof e tahajji. huroof e tahajji को आप लोग वर्णमाला भी कह सकते हैं, अल्फ़ाबेट भी कह सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब बताइए, जो इंग्लिश में अल्फ़ाबेट होता है उसमें टोटल कितने लेटर होते हैं? आप लोगों को पता होगा, आप लोग बता देंगे कि जी हाँ 26 लेटर होता है, ठीक है। हिंदी में अगर मैं पूछूं कि वो बताइए वर्णमाला में कितने अक्षर होते हैं, तो थोड़ा सा आप लोगों को परेशानी होगी, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, मैं बता दे रही हूँ। वर्णमाला में टोटल 52 लेटर होता है, यानी कि बावन अक्षर होता है। अब बात आती है उर्दू की। उर्दू में huroof e tahajji होता है, यानी कि अल्फ़ाबेट। तो उर्दू में अल्फ़ाबेट यानी कि huroof e tahajji में कितने हर्फ होते हैं, कितने लेटर होते हैं बताइए। तो मैं आप लोगों को बता दूं कि उर्दू में जो huroof e tahajji होता है यानी कि अल्फ़ाबेट, इसमें टोटल 52 लेटर होता है, यानी कि बावन हर्फ होता है। यानी कि उर्दू और हिंदी दोनों सेम, मतलब दोनों का जो संख्या है ना अक्षर की, वो बराबर है। हिंदी में भी वर्णमाला में कितने वर्ण, कितने अक्षर, बावन, और उर्दू में भी huroof e tahajji में कितने हर्फ, कितने हुरूफ, वो है बावन। हर्फ का प्लूरल बहुवचन होता है हुरूफ, ठीक है ना। तो हर्फ बोलिए या फिर हुरूफ, हर्फ का मतलब एक हर्फ, एक लेटर, और हुरूफ का मतलब ढेर सारे हुरूफ, ढेर सारे हर्फ, यानी कि ढेर सारे लेटर। तो huroof e tahajji में ढेर सारे लेटर है ना, इसी को, इसीलिए इसका नाम क्या रखा गया है, huroof e tahajji. तो इसमें टोटल बावन लेटर है, ठीक है। यहाँ तक I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं ना तो फटाफट ले लीजिए, क्योंकि आगे बहुत ही इंपॉर्टेंट बात हम लोग सीखने वाले हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक सीखने वाले हैं। huroof e tahajji, जिस तरह अल्फ़ाबेट को दो भागों में बांटा गया है ना, आ, क्या कॉन्सोनेंट और वॉवेल, बिल्कुल उसी तरह huroof e tahajji को भी दो भागों में बांटा गया है। आगे बताती हूँ, अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट।
अब आइए आगे समझिए। देखिए huroof e tahajji में जो बावन हर्फ है यानी कि लेटर है, इसको दो भागों में बांटा गया है। एक है huroof e mufrad और एक है huroof e murakkab. याद रखिएगा, huroof e tahajji को कितने हिस्सों में बांटा गया है, कितने भागों में बांटा गया है? दो भागों में, एक huroof e mufrad और एक है huroof e murakkab. यानी कि ये जो बावन हर्फ है ना, huroof e tahajji में जो बावन लेटर है, इन बावन लेटर को दो भागों में बांट दिया गया है। इन बावन में से सैंतीस लेटर huroof e mufrad में चला जाता है और बचा जो पंद्रह वो huroof e murakkab कहलाता है। याद रखिएगा, बावन लेटर को दो भागों में बांट दिया गया है, huroof e mufrad और huroof e murakkab. huroof e mufrad में सैंतीस लेटर और huroof e murakkab में पंद्रह लेटर। huroof e mufrad उस हुरूफ़ को कहते हैं, उस हर्फ को कहते हैं जो सिंगल हो, मतलब जिसको और भागों में नहीं तोड़ा जा सकता है। अलिफ़ को आप चाहें कि और टुकड़ा टुकड़ा कर दे और तोड़ दे तो क्या आप लोग तोड़ सकते हैं? नहीं। बे को भी नहीं तोड़ सकते हैं। अलिफ़ के ऊपर मत लगा है तो ये मतलब नॉर्मली आप बोल सकते हैं, उर्दू आप लोग केमिस्ट्री में पढ़ते हैं ना, कभी कभी अपवाद हो जाता है ना, उसी तरह अलिफ के ऊपर मत लग गया है तो इसको मतलब छोड़कर बाकी जितने भी हुरूफ देखेंगे तो सब जो है ना सिंगल है, इसको और भागों में और हिस्सों में आप लोग नहीं तोड़ सकते हैं, ठीक है ना। तो उस तरह के हुरूफ को क्या कहते हैं? huroof e mufrad, जिसको और टुकड़ों में नहीं तोड़ सकते हैं, ठीक है। और huroof e murakkab उस तरह के हुरूफ होते हैं, उस तरह के हर्फ होते हैं जो दो हर्फ से मिलकर बने होते हैं। मैं आप लोग को बताती हूँ। सबसे पहले huroof e mufrad, हुरूफ जो मुफरद है इसमें जो सैंतीस लेटर है उसको देख लीजिए। एक है अलिफ के ऊपर मत जुड़कर आ, अलिफ बे पे ते टे से जीम चे हे खे दाल डाल जाल रे ड़े जे जे सीन शीन स्वाद ज़्वाद तो ज़ो ऐन गैन फे काफ काफ गाफ लाम मीम नून वाव हे हमज़ा छोटी ए और बड़ी ए, ये सभी लेटर क्या कहलाएंगे? huroof e mufrad कहलाएंगे, जो कि थर्टी सेवन है, ठीक है। अब आइए huroof e murakkab को देखिए। huroof e murakkab में टोटल पंद्रह लेटर, सैंतीस और पंद्रह मिलाकर बावन हो जाएगा ना, तो दोनों को मिलाकर ही huroof e tahajji बनता है। मतलब huroof e tahajji का मतलब क्या, हिज्जा वाले हुरूफ, ठीक है। तो दोनों को मिलाकर बनता है बावन हुरूफ। सैंतीस तो आप हो गया huroof e mufrad और बचा पंद्रह जो कि huroof e murakkab कहलाता है। जैसे कि देखिए huroof e murakkab मैं आप लोग को बताई जो दो हर्फ से मिलकर बनता है, जैसे कि बे में है मिलाकर भे बना है। ये जो भे बना है कैसे बना है, पहले बे था और इसमें हे जोड़ दिया गया, दोनों को मिलाकर क्या बन गया, बे के आधे हिस्से में क्या जुड़ गया, ये हे जुड़ गया, तो ये हो गया भे। यानी कि भे जो बना है ये दो हुरूफ से मिलकर बना है। यानी कि अगर आप भे को दो हिस्सों में बांटना चाहे तो ये बढ़ जाएगा, बे अलग हो जाएगा और हे अलग हो जाएगा। तो huroof e mufrad उसी हुरूफ के, उस हुरूफ को कहते हैं, उस हर्फ को कहते हैं जो कि दो हर्फ से मिलकर बना हो, ठीक है। तो उसी तरह है बे में ही मिलाकर भे, पे में ही मिलाकर फे, ये हो गया ते में ही मिलाकर थे, टे में ही मिलाकर ठे, जे में ही मिलाकर झे ए और चे में ही मिलाकर छे, दाल में ही मिलाकर धे, डाल में ही मिलाकर ढे, रे में ही मिलाकर रे, ड़े में है मिला के ड़े, और काफ में है मिला के खे, गाफ में मिला के घे, लाम में मिला के ले, मीम में मिला के मे और नून में मिला के ने, ठीक है ना। तो ये huroof e murakkab है जो कि पंद्रह थे, ठीक है। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा huroof e tahajji किसे कहते हैं, huroof e mufrad किसे कहते हैं और huroof e murakkab किसे कहते हैं, और टोटल huroof e tahajji की तादाद यानी कि संख्या कितनी है। यहाँ पर आप लोग के टेंथ या ट्वेल्थ क्लास का कोई भी मतलब बोर्ड एग्जाम हो, क्वेश्चन पूछ देता है कि huroof e tahajji की तादाद कितनी है। ऑप्शन में दे देगा सैंतीस, किसी में दे देगा, ऑप्शन ए में दे देगा सैंतीस, बी में दे देगा पंद्रह, सी में दे देगा बावन और डी में दे देगा थर्टी नाइन, उनतालीस, कोई भी दे सकता है। तो huroof e tahajji की तादाद कितनी है, बावन। या फिर क्वेश्चन इस तरह से भी पूछ सकता है कि huroof e mufrad की तादाद यानी कि संख्या कितनी है, ऑप्शन में दिया रहेगा थर्टी सेवन, उसको टिक कर देना है। तो इस तरह से घुमा घुमा कर आप लोगों के बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो हर एक एक पॉइंट आप लोग को याद रखना है जो कि मैं आप लोग को बताते चलती हूँ, ठीक है। तो I hope आप लोग को यहाँ तक समझ में आया होगा। अगर समझ में आए तो कमेंट में लिख कर बताएं कि हाँ चीज़ें समझ में आई है। और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया ना तो फटाफट लाइक करें, चीज़ें समझ में आ रही है तो लाइक करें, शेयर करें जितना ज़्यादा हो सके। क्या आप लोग इस वीडियो को अपने पास ही रखेंगे, दूसरों के पास भी शेयर कीजिए, अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, आप लोग के जितने भी रिश्तेदार हैं चारों तरफ शेयर कर दीजिए। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीन शॉट। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर आप लोग चैनल पर नए आए हुए हैं और मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, उसके साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा लीजिएगा। उससे होगा ये कि मेरी रोज आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा, ठीक है। तो फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।